हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बढ़िया होंगे। तो भैया नेक्स्ट लेक्चर हम आज स्टार्ट करने जा रहे हैं Chemical Kinetics, ठीक है। आपके ट्वेल्थ क्लास का चैप्टर है और नीट और जेई दोनों के लिहाज से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है ना। क्वेश्चन जो है हर साल एक क्वेश्चन पक्का है Chemical Kinetics से आता ही आता है, है ना। तो Chemical Kinetics में हम पढ़ते क्या है, तो यहां पर हम बात करते हैं भैया जी rate of reaction की, किसी भी रिएक्शन की रेट की बात करते हैं कि रेट जो है ना वो क्या होती है, कितने तरीके की होती है, कौन-कौन से फैक्टर्स है जो कि रेट को अफेक्ट करते हैं, रेट कैसे कैलकुलेट करते हैं रिएक्शन के बारे में, है ना। तो यही सारी चीजें हम Chemical Kinetics में पढ़ते हैं। तो हम यहीं से अपनी बात स्टार्ट करेंगे कि Chemical Kinetics में हम क्या स्टडी करेंगे, है ना। तो इन दिस चैप्टर या in this branch we study about, about rate of reaction and factors and factors affecting factors affecting rate of reaction, ठीक है। तो इस चैप्टर में हम एक तरीके से रेट की बात करेंगे कि rate of reaction क्या होती है, और बेसिकली जो है वो हम बात करेंगे कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि रेट को अफेक्ट कर सकते हैं, किसी भी रिएक्शन की रेट को जो वो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर यही बात करने वाले हैं। तो अब क्योंकि रेट की बात करेंगे तो रेट के बेसिस पर कितने तरीके की रिएक्शंस होती है हम ये भी पढ़ लेते हैं, ठीक है। हालांकि हमने ये चीज़ केमिकल इक्विलिब्रियम में भी डिस्कस करी थी, लेकिन काइनेटिक्स पढ़ रहे हैं तो ये अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपको एक बार जो है वो मैं चीज़ें रिवाइज करवाऊं। तो देखो जरा कि types of reaction, types of reactions on the basis of rate, types of reactions, है ना, ये है on the basis of rate कि भैया रेट के बेसिस पर जो रिएक्शन कितने टाइप की होती है। तो यहां पर देखना जरा कि रेट के बेसिस पर तीन तरीके की हमारे पास रिएक्शंस होती है, तीन तरीके की रिएक्शंस होगी। सबसे पहले जो है वो है फास्ट रिएक्शंस, फास्ट रिएक्शन, ठीक है। और ये जो रिएक्शंस होती है ना ये बहुत ही तेजी से कंप्लीट होती है, और यूं कहो कि इनको कंप्लीट होने में माइक्रो से मिली सेकंड का टाइम लगता है, या इससे भी कम टाइम में ये क्या हो जाती है, कंप्लीट हो जाती है। तो मैं लिखूंगा these reactions, these reactions completes will completes completes in a time period, in a time period of micro to millisecond, millisecond. तो ये जो रिएक्शंस होती है ना, ये माइक्रो से मिली सेकेंड के टाइम पीरियड में ही क्या हो जाती है, कंप्लीट हो जाती है, इतने कम टाइम में कंप्लीट होती है। तो मुझे बताओ कि क्या इनकी स्टडी करने के लिए या फिर इनको स्टडी करने के लिए क्या ये रिएक्शन सूटेबल है? क्या ये रिएक्शन जो है वो हम सूटेबल नहीं मानते हैं, क्योंकि इतने कम टाइम में कंप्लीट होती है कि इनकी स्टडी हम आसानी से नहीं कर पाएंगे। जैसे आप ये मानो एग्जाम्पल के लिए reactions, reactions of ionic compounds, ionic compounds कि जो भी आयनिक कंपाउंड है ना, उनकी जो रिएक्शंस होगी वो बेसिकली कैसी होती है, इस तरह की रिएक्शंस होती है, फास्ट रिएक्शंस होती है, या फिर यूं कहो कि जो एक्सप्लोजिव रिएक्शंस होती है, एक्सप्लोजिव रिएक्शंस जिनमें एक्सप्लोजन होता है, ठीक है, वो भी सारी की सारी इसी तरह की होती है, बहुत ही कम टाइम पीरियड में कंप्लीट हो जाती है, पलक झपकते ही पूरी हो जाएगी, कब रिएक्शन कंप्लीट हुई पता ही नहीं चलेगा, ठीक है। तो इस तरह की रिएक्शंस की स्टडी हम जनरली नहीं करते हैं। दूसरी जो रिएक्शंस होती है वो होती है भैया जी स्लो रिएक्शंस, स्लो रिएक्शंस। तो जो स्लो रिएक्शंस होती है, नाम से पता चल रहा है बहुत ही ज्यादा स्लो होगी, ठीक है। और इनको कंप्लीट होने में क्या होता है कि इनको कंप्लीट होने में कुछ दिन लग सकते हैं, कुछ महीने या कुछ साल का जो टाइम है वो भी लग सकता है। तो मैं लिखूंगा these reactions, these reactions will completes, completes in a few months to a few years, ठीक है। तो इनको कंप्लीट होने में कुछ महीने लग सकते हैं या कुछ साल का टाइम भी लग सकता है, और इतनी स्लो होती है कि इनकी भी स्टडी हम नॉर्मली नहीं करते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए रस्टिंग ऑफ आयरन, है ना, रस्टिंग ऑफ आयरन, तो आयरन की जो रस्टिंग है वो इसी तरह की प्रोसेस है, बहुत लंबा टाइम लगता है, एक दो दिन का काम नहीं है, एक दो घंटे का भी काम नहीं है, है ना, ठीक ठाक जो वो एक टाइम पीरियड लगता है इसमें, स्लो रिएक्शंस। तीसरी होती है moderate rate reaction, rate reactions, ठीक है, मॉडरेट rate reaction. तो भैया देखो मॉडरेट रेट रिएक्शंस क्या होती है, या फिर जो रिएक्शंस है जिनकी रेट ठीक ठाक होती है, ना तो बहुत ही ज्यादा होती है ना ही बहुत ही कम होती है। तो ये जो रिएक्शंस होगी ना, इनको कंप्लीट होने में ना तो बहुत ज्यादा टाइम लगता है ना ही बहुत कम टाइम लगता है, ठीक ठाक टाइम पीरियड में क्या हो जाती है, पूरी हो जाती है। तो मैं ये लिखूंगा कि these reactions, these reactions will completes, completes in a few minutes to a few hours, ठीक है। तो ये जो है वो कुछ मिनट से जो है वो कुछ आवर्स के टाइम पीरियड में क्या हो जाती है, कंप्लीट हो जाती है। तो इस तरीके की जो रिएक्शंस है मॉडरेट रेट रिएक्शंस होती है। एग्जांपल के लिए जो reaction of reaction of covalent compounds, covalent compounds, तो जो भी कोवेलेंट कंपाउंड्स की रिएक्शंस होती है ना, वो सारी की सारी रिएक्शंस इसी कैटेगरी की होती है कि कोवेलेंट कंपाउंड की रिएक्शन इसी कैटेगरी की होगी, मॉडरेट रेट, ना तो बहुत तेजी से होगी ना बहुत ही धीरे से होगी। क्यों? क्योंकि भैया कोवेलेंट कंपाउंड की रिएक्शन में कुछ बॉन्ड तो क्या होता है, ब्रेक होते हैं और कुछ नए बॉन्ड बनते हैं, और बॉन्ड ब्रेक होने में और बॉन्ड बनने में जो है कुछ टाइम तो लगेगा। यहाँ आयनिक कंपाउंड की रिएक्शन में कोई रियल बॉन्ड ब्रेकिंग तो होती नहीं है, ना ही कोई रियल बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, इसलिए यहाँ पर जो है रिएक्शंस बहुत ही, आयनिक तो क्या है, एक तरीके का अट्रैक्शन है, है ना, और अट्रैक्शन जो है वो बनने में या अट्रैक्शन खत्म होने में कोई टाइम नहीं लगता है। और जबकि यहाँ पर कुछ बॉन्ड टूटते हैं और कुछ बॉन्ड बनते हैं, तो बॉन्ड के टूटने में और बनने में दोनों ही प्रोसेस में टाइम लगेगा, और टाइम लगेगा तो इस तरीके की रिएक्शंस की स्टडी जो है वो हम देखो बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लग रहा है, बहुत कम टाइम भी नहीं लग रहा है, ठीक ठाक टाइम पीरियड में क्या हो रही है, कंप्लीट हो रही है। तो हम जनरली क्या करते हैं, ऐसी रिएक्शन जो मॉडरेट रेट की रिएक्शंस होती है ना, इनकी ही स्टडी जो है वो Chemical Kinetics में करते हैं और इनकी ही स्टडी हम कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये तो हुई बात एक तरीके की कि भैया Chemical Kinetics में तीन तरीके की रिएक्शन, हम रिएक्शन के जो है ना रेट के बेसिस पर तीन तरीके की हमारे पास क्या होती है, रिएक्शंस होती है, ठीक। अब आप समझना कि इसके बाद में जो अगली चीज है ना, क्योंकि हम इसमें रेट की बात करने वाले हैं, हम बात करने वाले हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग रेट की बात, कि भाई रेट को कौन-कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करेंगे। तो यही से अपना चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे एक तरीके से कि ये रेट होती क्या है, rate of reaction किसको बोलते हैं, क्योंकि पहले रेट को समझेंगे, इसके बाद में बात आएगी किसकी, factors affecting rate of reaction की, ठीक है। तो देखो कि हमारे पास पॉइंट है rate of reaction होती क्या है, देखना सर कि next topic is rate of reaction. Rate of reaction क्या होती है, देखो कि हमें यह पता है कि कोई भी chemical reaction है तो किसी भी chemical reaction में जो रिएक्टेंट होते हैं ना, उनका रिएक्टेंट का जो अमाउंट है वो तो टाइम के साथ साथ क्या होगा, कम होगा, और प्रोडक्ट का अमाउंट जो है टाइम के साथ साथ क्या होगा, बढ़ेगा। तो टाइम के साथ साथ रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन भी चेंज होती है और टाइम के साथ प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन भी चेंज होती है। तो rate of reaction क्या होती है कि the change in concentration of reactant और product with respect to time is known as rate of reaction. या फिर यूँ बोल दो कि पर यूनिट टाइम में, कि पर यूनिट टाइम का मतलब एक सेकंड हो सकता है, एक मिनट हो सकता है, है ना, एक घंटा हो सकता है, एक दिन हो सकता है, एक महीना, एक साल, एक यूनिट टाइम होना चाहिए। पर यूनिट टाइम में रिएक्टेंट या प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन में जितना चेंज आता है ना, उसी को हम क्या बोलेंगे, एक तरीके से rate of reaction बोलेंगे। तो मैं इसको लिख देता हूं कि the change in <clears throat> The change in concentration of reactants of reactants और product in per unit time, per unit time, ठीक है, is known as, is known as rate of reaction, is known as rate of reaction, ठीक है, कि भाई पर यूनिट टाइम में जितना चेंज आया है रिएक्टेंट या प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन में जितना भी चेंज हुआ है, चाहे वो इंक्रीज हुई चाहे डिक्रीज हुई, जो चेंज है ना वो आपको चेक करना है। तो पर यूनिट टाइम में जितना चेंज आता है उसी को क्या बोलेंगे हम, rate of reaction बोलेंगे, ठीक है। तो अगर आपको रेट निकालना है किसी भी रिएक्शन के लिए, अगर आपको रेट लिखनी है ना, तो रेट हम ऐसे लिखेंगे, देखो ऊपर तो आएगा चेंज इन कंसंट्रेशन और नीचे हमारे पास आएगा क्या, चेंज इन टाइम, ठीक है, कि भाई change in concentration divide by change in time, कि टाइम कितना चेंज हुआ कंसंट्रेशन के रेस्पेक्ट में, यही क्या होगा हमारे पास एक तरीके से रेट होगा। इसके आगे हम कई बार जो है यहाँ पर प्लस और माइनस लगाते हैं। अब ये प्लस माइनस क्या है, ध्यान रखो जरा कि प्लस माइनस होता यह है कि प्लस जो है ना ये तो आता है फोर प्रोडक्ट्स, कि अगर आप प्रोडक्ट के रेस्पेक्ट में जो रेट को डिफाइन कर रहे हो तब तो आपको प्लस लगाना है, ठीक है। और प्लस क्यों लगाते हैं, क्योंकि प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन टाइम के साथ साथ क्या होती है, इंक्रीज होती है, because, because concentration, concentration of product will increase with time, ठीक है, विथ टाइम। तो भैया कंसंट्रेशन जो है ना वो प्रोडक्ट की क्या होती है, टाइम के साथ साथ इंक्रीज होती है। फिर इधर देखना कि माइनस, माइनस हम लगाते हैं फोर रिएक्टेंट्स, फोर रिएक्टेंट्स, तो क्यों, क्योंकि because, because concentration of reactant will decrease with time. तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन जो है ना वो एक तरीके से हम बोलेंगे कि टाइम के साथ क्या होती है, डिक्रीज होती है। प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन टाइम के साथ क्या होती है, इंक्रीज होती है। तो उससे क्या फर्क पड़ेगा, इंक्रीज और डिक्रीज से क्या फर्क पड़ेगा, ध्यान रखना कि अभी मैं एग्जांपल से भी आपको बताऊँगा कि होता यह है कि rate of reaction है ना, <clears throat> rate of reaction ये कभी नेगेटिव नहीं होती है, रेट कभी नेगेटिव नहीं होती है, माइनस नहीं होती है। तो हम क्या करते हैं, क्योंकि रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन टाइम के साथ साथ, अ, डिक्रीज होती है, तो जो चेंज होगा ना वो कैसा आएगा, वो नेगेटिव आएगा। और नेगेटिव जो है वो आएगा तो उसको पॉजिटिव करने के लिए हम बाहर से नेगेटिव लगा देते हैं। एक एग्जांपल से इसको समझेंगे, पहले मैं लिख देता हूं कि the rate of reaction, the rate of reaction will never will never be negative, so we use negative और positive sign to make rate positive. देखो जरा कि ये पॉइंट बहुत ही ध्यान में रखने वाला पॉइंट है, कई बार स्टेटमेंट भी पूछ लेता है कि which of the following statement is correct और इनकरेक्ट, ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन आएगा। तो क्वेश्चन में आपको ये बोलेगा कि भैया the rate of reaction will never be negative, बिल्कुल सही बात है। अब आप कहोगे कि सर रिएक्टेंट के रेस्पेक्ट में तो नेगेटिव लगा रखा है, मेरे भाई देखो नेगेटिव क्यों लगा रखा है आप समझना। इसको एक एग्जांपल समझते हैं कि मान लो ये कोई अपने पास एक रिएक्शन है, A is converting into B, ये कोई रिएक्शन है। अब इस रिएक्शन के लिए मैं कहता हूं कि मान लो T is equal to zero पर, T is equal to zero का मतलब है इनिशियली, तो T is equal to zero पर इसकी कंसंट्रेशन है A, प्रोडक्ट कितना होगा, जीरो होगा, क्योंकि हम ये मान के चलते हैं कि इनिशियली प्रोडक्ट का अमाउंट कितना है, जीरो। अगर जीरो नहीं भी है तो भी जो है वो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। आगे जो है वो आप जैसे जैसे चैप्टर आगे बढ़ेगा ना वैसे वैसे आपको अपने आप आइडिया लग जाएगा कि रेट निकालने के लिए आपको एक ही चीज चेक करनी है, वो है change in concentration divide by change in time. Rate निकालने का एक ही तरीका है, ठीक है। अब देखो कि थोड़ी देर बाद में मान लो एट टी टाइम, टाइम जीरो से कितना हो गया, टी हो गया, और जीरो से टी हो गया तो इसकी कंसंट्रेशन, अब हमें पता है ए की कंसंट्रेशन टाइम के साथ साथ क्या होगी, कम होगी, और जबकि बी की कंसंट्रेशन टाइम के साथ साथ क्या होगी, बढ़ेगी। तो मान लो टी टाइम आते आते ए में से एक्स जो है ना वो चला गया, इसके एक से इसका एक बनता है तो इसके एक्स से इसका कितना बनेगा, एक्स बनेगा। अब हमें तो क्या करना है, रेट निकालनी है, तो सबसे पहले rate, rate with respect to A. अब ए के रेस्पेक्ट में अगर आपको रेट निकालनी है ना तो मैं ये बोलूंगा कि भैया चेंज इन कंसंट्रेशन है ना, ध्यान से देखना जरा कि change in concentration of A divide by change in time of A. A का कितना टाइम चेंज हुआ है, ए की कितनी कंसंट्रेशन। अब टाइम चेंज तो दोनों के लिए क्या रहेगा, सेम ही रहेगा। तो अब अगर ए के रेस्पेक्ट में आपको रेट निकालनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, चेंज इन कंसंट्रेशन। अब मुझे बताओ चेंज इन कंसंट्रेशन, चेंज कैसे निकालते हैं, फाइनल माइनस इनिशियल, ऐसे ही निकालते हैं। तो फाइनल वैल्यू कितनी है, A minus X minus initial value कितनी है, ए, ठीक है, divide by change in time, final time कितना है, टी, इनिशियल कितना है, जीरो। तो ध्यान से देखना जरा कि ये प्लस माइनस कैंसिल, ये हमारे पास रेट की वैल्यू आई कितनी आई, माइनस का एक्स बाय टी। अब मेरे भाई होता यह है, मैंने आपको ये लिखा है कि रेट कभी भी नेगेटिव नहीं होती, तो इस नेगेटिव को पॉजिटिव करने के लिए हम जो है वो जब भी रिएक्टेंट के रेस्पेक्ट में रेट लिखते हैं ना, जब भी रिएक्टेंट के रेस्पेक्ट में रेट लिखेंगे तो बाहर से जो है वो हम क्या कर देंगे, इस पर बाहर से जो है माइनस लगा देंगे, ये लो। और जैसे ही आपने बाहर से माइनस लगाया तो रेट ये निकल के आ गई कितनी, एक्स बाय टी, क्योंकि भैया रेट जो है ना वो कभी भी जो है वो नेगेटिव नहीं होती। तो इसको पॉजिटिव करने के लिए हम जब भी रिएक्टेंट के रेस्पेक्ट में हम रेट लिखेंगे तो बाहर से आपको माइनस लगाना ही लगाना है। ये तो बात हुई किसके रेस्पेक्ट में, रिएक्टेंट के रेस्पेक्ट में।
अब मान लो बी के रेस्पेक्ट में आपको करना है, तो वैसे तो बी के रेस्पेक्ट में कुछ अलग से लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि रेट नेगेटिव नहीं आती है, लेकिन फिर भी हम बढ़ती कंसंट्रेशन के लिए जो है पॉजिटिव लगा देते हैं, उससे कोई फर्क पड़ेगा नहीं। जैसे मान लो इसी केस में आपको बी के रेस्पेक्ट में रेट लिखनी है, तो मैं क्या बोलूंगा, change in concentration upon change in time. ध्यान रखना भाई, रेट का जो है वो एक ही तरीका होता है। अगर आपको रेट कैलकुलेट करनी है ना, तो रेट का एक ही तरीका होता है, कोई लंबी चौड़ी कैलकुलेशन नहीं है। Change in concentration divide by change in time, rate का बस इतना ही फंडा है। तो यहां पर मैं लिखूंगा, देखो जरा कि rate with respect to B, है ना। तो यहां पर क्या लिखना है कि भाई change in concentration of B divide by change in time. अब बी की कंसंट्रेशन तो वही final minus initial, final concentration कितनी होगी, X, X minus initial concentration is zero divide by time change, final time T, और पहले कितना है जीरो। अब यहां पर जो है वो रिएक्टेंट के लिए तो हम माइनस लगाते हैं, प्रोडक्ट के लिए क्या लगा दो, प्लस लगा दो। तो यहां रेट आ गई कितनी, प्लस वही एक्स बाई टी। तो यहां पर जो है वो आपको अलग से वैसे कुछ लगाने की जरूरत पड़ती नहीं है, बस रिएक्टेंट के लिए ध्यान में रखना है क्योंकि रेट कभी नेगेटिव नहीं होगी। तो उसको पॉजिटिव करने के लिए हम बाहर से जो है वो क्या कर देते हैं, माइनस लगा देते हैं। और इस माइनस का मतलब हम ये लिखते हैं, this minus is representing the decreasing concentration of reactant. और अगर आप प्रोडक्ट के लिए प्लस लगा रहे हो बाहर से, तो this plus is indicating the increasing concentration of product, ठीक है। तो प्लस तो प्रोडक्ट की इंक्रीजिंग कंसंट्रेशन को इंडिकेट करेगा और माइनस जो है वो रिएक्टेंट की डिक्रीजिंग कंसंट्रेशन को इंडिकेट करेगा। तो I hope मेरी बात समझ में आ गई होगी कि रेट का एक ही मतलब होता है और वो क्या होता है, change in concentration per unit time, ठीक। अब समझना जरा कि आपने अभी कहा कि जो रेट है ये होती है change in concentration divide by change in time. तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको तो मैं मिटा रहा हूं, इसी के नीचे आपको जो है वो कंटिन्यू करना है कि रेट जो है इसको हम यू भी लिख सकते हैं कि rate is equal to change in concentration, आपने बोला plus minus delta C upon delta T, लिख सकते हैं ना सर। तो डेल्टा सी यानी कि हम इसको यूं लिख सकते हैं कि जो डेल्टा सी होगा ये हो जाएगा C final minus C initial बोल दो, या फिर आप बोल दो C two minus C one बोल दो, है ना, सी वन बोल दो। और डेल्टा टी क्या हो जाएगा, T final minus, this is T final minus T initial बोल दो, या T two minus T one बोल दो, है ना, एक ही बात है। और अब देखना कि अगर हम यूनिट की बात करें ना कि यूनिट ऑफ रेट ये क्या होगी, तो यूनिट, तो आप देखो ऊपर तो क्या है कंसंट्रेशन, नीचे क्या है टाइम, तो यूनिट इसकी हो जाएगी क्या, कंसंट्रेशन और टाइम ऊपर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, टाइम इनवर्स, ठीक है। ये हमारे पास यूनिट आएगी, ध्यान रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, आगे जो है उसको खूब काम में लेंगे। आगे जो बहुत सारी रिएक्शंस ऐसी आएगी जिनमें हम यूनिट से ही आइडेंटिफाई करेंगे कि वास्तव में रिएक्शन जो है वो क्या है, किस कैटेगरी की रिएक्शन है। तो ये रेट की यूनिट है या किसी रिएक्शन के लिए रेट की यूनिट क्या होगी, है ना, ये सारी चीजें जो है वो हम अलग-अलग जो है पढ़ेंगे जैसे टॉपिक आगे चलेगा। अब देखो कंसंट्रेशन होती है किसमें, मोल पर लीटर में, ठीक, और जो है वो टाइम जो है वो किसी में भी हो सकता है, टाइम इनवर्स, ठीक है। तो हमारे पास यूनिट निकल के आ गई, देखो जरा मैं बोलूंगा मोल लीटर इनवर्स और ये क्या आ गया, टाइम इनवर्स। अब टाइम देखो किसमें हो सकता है, टाइम हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली आपको सेकंड में दिखेगा, सेकंड में, या फिर टाइम जो मिनट में दिखेगा, या फिर आवर में दिखेगा, ठीक है, या इसके अलावा जो हो सकता है आपको डे में दिख जाए, नंबर ऑफ डेज, ठीक है, या ईयर, ठीक है, मंथ्स, इन सब में टाइम देखने को मिल सकता है। जनरली आप देखोगे सेकंड और मिनट में देखने को मिलेगा टाइम, ज्यादातर केस में सेकंड या मिनट में देखने को मिलेगा। ये हमारे पास रेट हो गई, ठीक है, रेट की यूनिट भी हो गई। फिर देखो रेट, अ, फोर, एक पॉइंट है for gaseous reaction, gaseous reaction, किसी भी गैसियस रिएक्शन के लिए rate can be written, can be written in form of, ठीक है, for gaseous reaction rate can be written in form of, hmm, pressure, ठीक है। किसी भी गैसियस रिएक्शन के लिए हम रेट को जो है वो प्रेशर के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, ठीक है। क्या कोई भी गैसियस रिएक्शन है तो जैसे मान लो, अ, रिएक्शन है हमारे पास A is converting into B, यही रिएक्शन हम ले लेते हैं, और ये कोई गैसियस रिएक्शन है, दोनों के दोनों जो है वो अपने पास किसमें है, गैसियस स्टेट में है। तो अब इस रिएक्शन के लिए हम रेट अगर निकालना चाहे तो मैं बोलूंगा plus minus delta P upon delta T. वही बात आती है कि भाई कंसंट्रेशन की जगह आपने क्या काम में ले लिया, कंसंट्रेशन की जगह आपने काम में ले लिया डेल्टा पी, ठीक है। अब डेल्टा पी क्या है, ये है भाई चेंज इन प्रेशर प्लस वही किसके लिए, प्रोडक्ट के लिए, माइनस वही किसके लिए, रिएक्टेंट के लिए, कि change in pressure of product, change in pressure of reactant minus आ जाएगा। तो वही बात है कि भाई रिएक्टेंट का जो प्रेशर होगा, पार्शियल प्रेशर, वो टाइम के साथ साथ क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो डिक्रीज होगा तो यहां से रेट नेगेटिव आएगी, तो उसको पॉजिटिव करने के लिए हम क्या करते हैं, बाहर से माइनस लगा देते हैं। ठीक ऐसे ही रिएक्टेंट के लिए तो ऑलरेडी प्रेशर क्या होगा, इंक्रीज ही होगा, ठीक है। अब देखो कि हमें यह पता है कि फॉर एनी गैस, किसी भी गैस के लिए हम पीवी इक्वल टू क्या लगा सकते हैं, एनआरटी लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर जो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, P is equal to N by V R T, और P is equal to N by V को क्या लिख सकते हैं, N by V को C लिख सकते हो। तो P is equal to C R T, C का मतलब क्या हो गया, कंसंट्रेशन, के किसी भी गैस के लिए जो अपने पास मोल अपॉन वॉल्यूम है ना, इसको आप C के टर्म में भी लिख सकते हो। और क्योंकि हम change in pressure, change in concentration की बात कर रहे हैं, तो यहां से मैं ऐसा बोल सकता हूं delta P is equal to delta C R T, है ना। तो देखो कि कई बार क्वेश्चन में जो है ना टेम्परेचर का डेटा गिवन होता है रिएक्शन के लिए, आर की वैल्यू जो है वो हमें पता ही है, आपको चेंज इन कंसंट्रेशन देगा और टाइम चेंज देगा, तो डेल्टा पी को आप डेल्टा सी आर टी से भी क्या कर सकते हो, रिप्लेस करके बाद में रेट निकाल सकते हो, ठीक है ना। तो ये भी है, या डेल्टा सी इक्वल टू हो जाएगा delta P upon R T, है ना, कि जैसे यहाँ पर जो है वो आपको मान लो कंसंट्रेशन का डेटा गिवन है और प्रेशर का डेटा गिवन है, कंसंट्रेशन का डेटा गिवन नहीं है, प्रेशर और टेम्परेचर का डेटा गिवन है, तो यहाँ से डेल्टा सी की वैल्यू निकाल के delta P by R T यहाँ पर भी आप पुट कर सकते हो, तो भी जो है वो अपना आंसर आ जाएगा। हालाँकि ऐसा क्वेश्चन जो है जनरली पूछता नहीं है, आगे हम इस तरह के क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, तो ये चीज क्लियर हो जाएगी कि किसी रिएक्शन की रेट को आप प्रेशर की टर्म में भी क्या कर सकते हो, लिख सकते हो। तो आई होप मेरी बात समझ में आ गई होगी कि कहीं पर भी अगर rate of reaction की बात करें, क्या rate of reaction की बात आएगी तो एक ही चीज दिमाग में आनी चाहिए और वो क्या है, change in concentration divide by change in time, या change in concentration in per unit time is known as rate of reaction. I hope मेरी बात आपके समझ में आ गई हो। नेक्स्ट जो पॉइंट है, देख-, देखो इसी पर हम एक क्वेश्चन जो है वो करते हैं कि भाई क्वेश्चन जो है वो अगर आएगा तो कैसे आएगा, इसको तो मैं मिटा रहा हूं। क्या rate of reaction से कई बार जो है ना न्यूमेरिकल भी पूछ लेता है। देखो क्या कंडीशन ऐसी है कि आपको एक न्यूमेरिकल दिया है, न्यूमेरिकल ऐसा है, क्वेश्चन है रेट ऑफ या concentration of, concentration of reactants, reactants with respect to time, ठीक है, the change in concentration, the change in concentration of reactant with respect to time for any reaction is given as, आपको एक इक्वेशन दे रखी है, C is equal to two minus three T minus five T square, ठीक है। Then calculate, calculate the initial, initial rate, ठीक है भैया। इनिशियल रेट का मतलब होता है t इक्वल टू जीरो पर रेट, है ना, rate at t equal to zero. इसको हम आगे वापस से पढ़ेंगे कि इनिशियल रेट कितने तरीके की रेट होती है ना। तो then calculate initial rate and rate of reaction, At t equal to, at t equal to two second, कि भाई दो सेकंड पर रेट पूछी आपको और आपको इनिशियल रेट पूछ ली और आपको ये बोल रहा है कि ये जो रिलेशन है ना ये है रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन के बारे में। अब रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन टाइम के साथ साथ क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो हम रिएक्टेंट के लिए जो रेट बताएंगे ना वो हम कुछ यूं लिखेंगे कि भैया जी बात ऐसी है कि rate is equal to minus D C upon D T, ठीक है, ऐसा ही होगा। तो अब देखो वैल्यू रखते हैं माइनस का, डीसी की जगह मैं ऐसा लिखूंगा, सी की जगह क्या आएगा two three T minus five T square divide by क्या आ जाएगा डी टी, ठीक है। अब आपको इसको क्या करना है, एक तरीके से डिफरेंशिएट करना है, तो इसको डिफरेंशिएट करूंगा तो दो का तो कितना हो जाएगा जीरो, यहां पर माइनस अंदर इंक्लूड हो जाएगा तो ये माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, और थ्री टी का कितना आ गया थ्री, और इधर जो है माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और इसका क्या आ जाएगा भैया टेन टी। तो मेरे पास आर का जो एक्सप्रेशन आया ना ये आया थ्री प्लस यहां पर कितना आ जाएगा टेन टी, ठीक है। तो यहां पर हम ये बोलेंगे कि भाई at t is equal to zero, at t is equal to zero, तो टी इज इक्वल टू जीरो पर टी की वैल्यू जीरो रख दो, तो आर की जो वैल्यू आएगी ये आएगी कितनी थ्री मोल लीटर इनवर्स, और ये आ जाएगी क्या सेकंड इनवर्स, ठीक। ये तो आ गई आर कब टी इक्वल टू जीरो पर। फिर at t equal to two second, t बराबर भैया दो सेकंड पर क्या रेट आएगी, तो टी की वैल्यू दो रख दो तो कितना आ जाएगा twenty, twenty plus three R equal to आ जाएगा कितना twenty three mole litre inverse, और ये सेकंड इनवर्स। ये हमारे पास क्या आ गई रेट आ गई, ठीक है। कि अगर आपको जो है वो एक एक्सप्रेशन दे रखा है कंसंट्रेशन का चेंज इन टाइम के साथ, ठीक है, और रेट निकालने का हो तो इस तरीके से जो है हम क्या करेंगे रेट निकाल सकते हैं ना, डिफरेंशिएशन से रेट निकाल सकते हैं, क्योंकि होती क्या है rate change in concentration divide by change in time, ठीक। हाँ तो भैया देखो नेक्स्ट जो टॉपिक है अपने पास ये है relation between rate of different species in a chemical reaction. देखो कि एक ही chemical reaction में अलग-अलग स्पीसीज की जो रेट होती है ना उनके बीच में क्या रिलेशन होता है ये हमें समझना है। देखना कि बहुत ही आसान सा काम है। तो देखो relation between, relation between rate, rate of different, different species for या in any chemical reaction, chemical reaction की एक chemical reaction है कोई, और उस chemical reaction में जो अलग-अलग स्पीसीज होती है, अलग-अलग रिएक्टेंट और प्रोडक्ट होते हैं ना, उनके लिए रिएक्शन में या उनके रेस्पेक्ट में जो रेट है ना उनका क्या रिलेशन होता है। अब समझना ध्यान से कि कोई chemical reaction लेते हैं, मान लो रिएक्शन है अपने पास ए ए ये B B is converting into, मान लो, या फिर इसको ऐसे कर लेते हैं हम, थोड़ा सा आसान हो जाएगा कि भाई रिएक्शन है टू ए plus three B is converting into four C and five D. ये हमारे पास कोई chemical reaction है, ठीक है। अब इस chemical reaction में t is equal to zero पर मान लो ये चीज गिवन है आपको, इसके ए मोल है, इसके बी मोल है, ये कितने होंगे, जीरो और जीरो होंगे, ठीक है। अब थोड़ी देर बाद में एट टी टाइम, जैसे जैसे रिएक्शन आगे बढ़ेगी एट टी टाइम, तो रिएक्शन जैसे जैसे आगे बढ़ेगी हम ये बोलेंगे कि भैया ए और बी की कंसंट्रेशन धीरे धीरे क्या होगी, कम होगी, और दूसरी तरफ सी और डी की कंसंट्रेशन क्या होगी, बढ़ेगी। मान लो टी टाइम पर ए का जो है वो टू एक्स चला गया, तो बचा कितना, ए माइनस टू एक्स। के धीरे धीरे जैसे जैसे टाइम आगे गया ए का जो है वो टू एक्स चला गया। आपको ए का जो है वो एक्स मान के भी आप कैलकुलेशन कर सकते हो, लेकिन कैलकुलेशन को आसान करने के लिए हम ए का टू एक्स तोड़ रहे हैं। तो भैया ए में से टू एक्स चला गया तो बचा कितना, ए माइनस टू एक्स। इसका दो काम में आता है तो इसका तीन काम में आता है, तो इसका टू एक्स काम में आएगा तो इसका कितना काम में आएगा, थ्री एक्स काम में आएगा, तो ये बचा कितना, बी माइनस थ्री एक्स। इसके दो से इसका चार बनता है तो टू एक्स से इसका बनेगा फोर एक्स, इसके दो से इसका पांच बनता है तो इसका बनेगा कितना, फाइव एक्स, ठीक है। अब आपको क्या करना है, रेट निकालनी है। जैसे मुझे अगर रेट ऑफ ए निकालनी है ना, रेट ऑफ ए है ना, कि ए के रेस्पेक्ट में आपको रेट निकालनी है, तो मैं क्या बोलूंगा कि भैया change in concentration of A है ना, क्योंकि ए क्या है, रिएक्टेंट है, तो मैं बोलूंगा change in concentration of A divide by change in time minus D A by D T, यही होगा। तो D A by D T हम कैसे लिखे, तो ध्यान से देखो जरा कि हमारे पास कंडीशन ऐसी है कि चेंज इन कंसंट्रेशन कैसे, फाइनल माइनस इनिशियल, तो फाइनल कंसंट्रेशन तो है कितनी, ए माइनस टू एक्स, और इनिशियल कंसंट्रेशन कितनी है, माइनस ए, ठीक है, और डिवाइड बाय डी टी ऐसा ही लिखूंगा, ठीक, या फिर चलो इसको डी टी ही लिख देते हैं और माइनस बाहर आपको लगाना पड़ेगा। तो ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू हमारे पास निकल के आएगी, कितनी निकल के आएगी भैया, ए तो कैंसिल हुआ, तो ये आ गया कितना, two x divide by D T. देख लो ऐसी ही कंडीशन आई, चलो ठीक है। फिर इसके बाद में rate of B, rate of B, B के लिए रेट, तो माइनस का क्या लिखूंगा, D B by D T, change in concentration of B divide by change in time, और यहां पर जो है वो हमारे पास ही आ जाएगा माइनस चेंज इन कंसंट्रेशन, तो ये कितना आया, B minus three x minus कितना है बी डिवाइड बाय क्या आएगा डी टी, और इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा कितना, three x by D T, ऐसा ही होगा, ठीक है। फिर रेट ऑफ सी, तो रेट ऑफ सी ये हमें निकालना है, तो क्या लिखूंगा, plus D C by D T. अब प्लस क्यों, क्योंकि सी क्या है, सी तो जो है वो प्रोडक्ट है, और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन टाइम के साथ साथ क्या होती है, बढ़ती है। तो यहां पर मैं लिखूंगा कि भैया इसकी फाइनल कंसंट्रेशन तो कितनी है, फोर एक्स माइनस इनिशियल थी zero divide by D T, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास कितनी, four x divide by D T, देख लो ऐसा ही होगा। फिर रेट ऑफ डी, तो रेट ऑफ डी ये निकालने के लिए क्या लिखूंगा, plus D D by D T. तो plus D D by D T का मतलब है प्लस, भैया ये तो कितना आएगा, फाइनल तो है कितनी, five x minus initial zero divide by D T. तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा कितना, five x by D T, ठीक है। अब ध्यान से देखना जरा, क्या मैं इसके लिए ऐसा बोल सकता हूं कि ये जो वैल्यू है ना, इसको सॉल्व करोगे आप कि minus D A by D T ये इक्वल आ रहा है किसके, two x by D T के। तो यहां से हम ऐसा बोल सकते हैं कि माइनस इस दो को जो वो इधर ले जाओ तो ये आ जाएगा one by two D A by D T is equal to, ये इक्वल आया किसके, एक्स बाय डी टी के इक्वल आ गया, ठीक है। यहां पर देखो हम ऐसा बोल सकते हैं कि three x by D T ये इक्वल है किसके, minus D B by D T के। तो इस तीन को इधर ले आओ तो हमारे पास एक्सप्रेशन क्या बनेगा, ये बनेगा minus one by three D B by D T और ये इक्वल आ गया किसके, एक्स बाय डी टी के इक्वल आ गया, ठीक है। फिर इसमें देखो जरा आप, हम ऐसा बोल सकते हैं इस चार को इधर ले आओ तो इसके लिए एक्सप्रेशन ये आएगा plus one by four D C by D T और ये इक्वल आ गया किसके, एक्स बाई डी टी के, ठीक है। और इसके लिए जो क्या करो, इस पांच को इधर ले आओ तो हमारे पास जो है वो ये एक्सप्रेशन आएगा plus one by five D D by D T और ये इक्वल आएगा किसके, एक्स बाय डी टी के, ठीक है। आप ध्यान से देखो कि इसी रिएक्शन के लिए एक्स बाई डी टी की वैल्यू इसके इक्वल है, x by D T, x by D T, x by D T, ये सारी वैल्यू जो है वो एक्स बाई डी टी के इक्वल है। तो इसका मतलब सारी वैल्यूज आपस में क्या होगी, इक्वल होगी। तो मैं ऐसा बोलूंगा कि फॉर दिस रिएक्शन हमारे पास एक रिलेशन आ रहा है minus half D A by D T is equal to minus one by three D B by D T is equal to ये आएगा भैया one by four D C by D T और ये इक्वल आएगा किसके, one by five D D by D T, ठीक है। ये है हमारे पास जो आपको चाहिए और जो आपको ध्यान में रखना है कि भाई किसी भी रिएक्शन के लिए जो अलग-अलग रिएक्टेंट और प्रोडक्ट होते हैं ना, तो उनके रेस्पेक्ट में जो रेट है उसका रिलेशन ये होता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन है। इस पूरे काइनेटिक्स में जो है वो हम इन सब रिलेशंस को बार-बार काम में लेंगे कि कोई भी रिएक्शन आ जाए आपको जो है वो हमेशा ये रेट का जो, अ, एक्सप्रेशन लिखने का तरीका है ना, ये आपको जो है वो दिमाग में रखना है, ये ध्यान में रखना है, ठीक है। अभी मैं इसको जो है इस पर प्रैक्टिस भी करवाऊंगा, भले ही आपके डेरिवेशन जो है वो समझ में आया नहीं आया कोई मतलब नहीं है, है ना। डेरिवेशन जो है वो कैसे आता है ये मैंने आपको बताया कि वास्तव में ये रिलेशन कैसे आता है। हो सकता है इससे पहले आपने जब भी काइनेटिक्स पढ़ी हो तो आपको डायरेक्टली रिलेशन लिखना भी आता होगा, आता ही होगा, तुम तो होशियार हो ना बचपन से। तो बिल्कुल भैया आपको ये रिलेशन जो है वो ध्यान में रखना है, रिलेशन लिखते कैसे है ये भी ध्यान में रखना है, और इसके अलावा जो डेरिवेशन भले ही आप याद रखो या ना रखो, है ना, उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन ये कम से कम पता होना चाहिए कि ये चीज कहां से आती है, कैसे आती है। अब आप समझना जरा कि चलो हमने जो है वो अलग-अलग स्पीसीज के लिए रेट जो है वो लिखना सीखा। हमारे पास जो रिएक्शन थी ना, उस रिएक्शन के अकॉर्डिंग रेट ये आई। अब कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन ये है कि मान लो कोई भी जनरल रिएक्शन है, इन जनरल कि जनरल रिएक्शन मान लो इस तरह की, A A plus B B is converting into C C plus D D, ये कोई जनरल रिएक्शन है। अब इस रिएक्शन के लिए आपको क्या करना है, अलग-अलग रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के लिए जो रेट का एक्सप्रेशन लिखना है। तो ये लिखने के लिए हम क्या करेंगे भैया, जो भी स्टोइकियो में, पहली बात तो ये है कि जो भी रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट के लिए माइनस लगाओगे और प्रोडक्ट के लिए प्लस लगाओगे, और जो भी इनका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है ना, इनको क्या कर दो, इन्वर्स करके साथ में लिख दो, है ना। जैसे हमारे पास कंडीशन ऐसी है, इसके लिए क्या लिखूं बताओ, माइनस वन बाई ए, ये आ जाएगा D A by D T, यहां पर क्या आएगा माइनस वन बाई बी, ये आ जाएगा हमारे पास D B by D T, और इधर आ जाएगा हमारे पास वन बाई सी प्लस का D C by D T, और यहां पर हमारे पास आ जाएगा प्लस का वन बाई डी, और ये आ जाएगा क्या D D by D T. ये लो जी, ये हमारे पास किसी भी chemical reaction के लिए ये एक्सप्रेशन आपको लिखना आना ही चाहिए। जैसे कोई भी जनरल रिएक्शन देखते हैं, पहले एग्जांपल देखते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे कि भैया rate of reaction क्या है, rate of disappearance, rate of appearance, ये सारी चीजें क्या होती है। तो आप समझना जरा कि जैसे हमारे पास रिएक्शन है N two plus three H two is converting into two N S three, जैसे ये रिएक्शन है। अब इस रिएक्शन के लिए आपको यही सारे रिलेशन लिखने हैं। मैं क्या लिखूंगा, माइनस का D N two by D T minus का one by three D H two by D T, ये आएगा प्लस का one by two D N S three by D T. ये एक्सप्रेशन हो गया है ना, और ये एक्सप्रेशन आपको भैया जी लिखना आना ही चाहिए। जैसे हम ऐसा लिखेंगे, कोई भी chemical reaction मान लो P C L five gas is converting into P C L three plus C L two, तो इसके लिए तो स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट सबका क्या है, सेम ही है। तो यहां पर आएगा माइनस का D P C L five by D T, ये आएगा प्लस का D P C L three by D T, और ये आएगा प्लस का D C L two by D T. ठीक है, सिंपल सा काम है। जैसे हमारे पास एग्जांपल के लिए two S O three is converting into two S O two plus O two, ठीक है, तो यहां पर आएगा माइनस का one by two D S O three by D T, है ना, ये आ जाएगा प्लस का one by two D S O two by D T is equal to plus का जो है वो D O two by D T, क्योंकि यहां पर तो कितना है स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट जो है वो कितना है, एक ही है, D S O two by D T. तो जो भी स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट है उसको इन्वर्स कर दो और जो है ये रिलेशन आपको लिखना ही लिखना है। ठीक है, अब समझना, वापस से आते हैं हम उस chemical reaction पर कि रेट जो है वो वास्तव में rate of reaction जो है वो क्या है। देखो क्या rate of reaction की बात करें, मैं वापस से उसी रिएक्शन पर आता हूं, है ना, कि ये एक्सप्रेशन तो हमने लिखना सीख ही लिया ना। अब देखो कि इन सब चीजों को आपको पढ़ना भी आना चाहिए, क्योंकि ठीक से जो है इन सब चीजों को एनालाइज करोगे, इनको पढ़ोगे, तब जो है ना न्यूमेरिकल सॉल्व होंगे। अब इस पर न्यूमेरिकल्स भी हम लेंगे।
देखना कि हमारे पास रिएक्शन क्या थी, रिएक्शन हमारे पास ऐसी है, है ना, कि A A plus B B is converting into C C और ये डी डी, ये कोई chemical reaction है। अब इस chemical reaction के लिए आपने क्या रिलेशन लिखा, माइनस का वन बाई ए, ठीक है, माइनस का one by A D A by D T, ये इक्वल होगा माइनस का one by B D B by D T, ये इक्वल होगा plus one by C D C by D T, और ये इक्वल होगा plus one by D D D by D T, ठीक है। ये एक कंडीशन है हमारे पास, एक रिएक्शन है। एक चीज ध्यान में रखना कि कोई भी chemical reaction आए, किसी भी chemical reaction में हर एक रिएक्टेंट और हर एक प्रोडक्ट के रेस्पेक्ट में chemical reaction, rate of reaction सबके लिए बराबर होगी, है ना। तो ये मैं लिख देता हूं पहले तो कि rate of reaction, rate of reaction will be always, always equal for every species of any chemical reaction, any chemical reaction, ठीक है। को किसी भी chemical reaction के लिए जितने भी स्पीसीज है ना, सबके लिए rate of reaction हमेशा क्या रहेगी, सेम ही रहेगी। जैसे अगर हम बात करें भैया, ये है rate of reaction, ये पूरा जो है ना एक्सप्रेशन, ये क्या है, rate of reaction, ये पूरा एक्सप्रेशन rate of reaction, ये जो है ना पूरा, this is all, this will be all are representing rate of reaction, rate of reaction, ठीक है। तो rate of reaction अगर आपको निकालनी है, आप किसी के भी रेस्पेक्ट में निकाल लो, है ना, सबके लिए rate of reaction क्या आएगी, सेम ही आएगी। क्योंकि मैं ये कहता हूं कि मान लो एक रिएक्शन की rate of reaction है, मान लो 2 मोल पर लीटर सेकंड इनवर्स, ये किसी रिएक्शन की rate of reaction है, तो भैया वो ए के लिए भी यही होगी, बी के लिए, सी के लिए, डी के लिए, सबके लिए क्या रहेगी, सेम ही रहेगी। फिर देखना क्या rate of any particular, particular reagent या, अ, पर्टिकुलर रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, रिएक्टेंट और product may be different, may be different, ठीक है। भैया देखो जरा कि यहां पर क्या है हमारे पास, एक तो कंडीशन ऐसी है जैसे माइनस वन बाई ए आपने लिखा D A by D T, एक तो ये लिखा है ना, तो ये पूरी इक्वेशन, ये पूरा जो टर्म है ना, ये तो आपको बता रहा है भैया this is rate of reaction, rate of reaction. लेकिन अगर मैं केवल इसकी बात करूं कि माइनस का D A by D T, केवल इसकी बात करूं, अब इसका मतलब क्या है, rate with respect to A, या फिर यूं कहो कि यहां पर इसका मतलब यह है कि change in concentration of A divide by change in time. और क्योंकि ए जो है वो क्या है, ए जो है वो एक तरीके से रिएक्टेंट है, इसलिए क्या लगा है, माइनस लगा है। तो भैया ये minus D A by D A, D T जो है ना, इसको हम बोलते हैं rate of disappearance, appearance of A. ये है भैया rate of disappearance of A, यानी कि ए के डिसअपियर होने की जो रेट है ना वो ये है, ठीक है। ठीक ऐसे ही अगर मैं यूं लिखूं कि माइनस का one by B D B by D T, तो ये तो है भैया rate of reaction, rate of reaction, rate of reaction सबके लिए बराबर ही होगी, है ना। और यहां पर जो अगर मैं केवल इसकी बात करूं ना, माइनस का डीबी बाई डी टी, ये हो जाएगा क्या, rate of disappearance of B, है ना, कि बी के जो है वो कम होने की रेट है, ये बी जो है इस रेट से कम होगा, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं बात करूं भैया जी plus one by C D C by D T, तो ये इक्वल है भैया क्या, rate of reaction, ठीक। और अगर जो है वो केवल इतने की बात करें plus D C by D T, तो ये हो जाएगा क्या, rate of formation, formation of C, या रेट ऑफ अपीयरेंस भी बोल सकते हैं इसको, क्योंकि सी और डी तो क्या हो रहे हैं, रिएक्शन के दौरान बन रहे हैं। अगर मैं बात करूं plus, plus one by D D D by D T, ठीक है, तो ये तो क्या है, ये तो है rate of reaction, rate of reaction. लेकिन अगर केवल इतना हम देखें D D by D T, तो ये हो जाएगा अपने पास क्या, this is rate of formation, rate of formation of D, ये डी के लिए जो है वो rate of formation है, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखनी है। एक चीज ध्यान में रखो, देखो जरा एक चीज यहां पर ऑब्जर्व करो आप कि जहां पर हमने जो है वो rate of reaction को डिफाइन किया है, जहां जहां हमने rate of reaction लिखी है वहां वहां पर आपने रिएक्शन का जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है ना, ये स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, ये स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, ठीक है, जहां जहां हमने रेट लिखी है वहां वहां स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को इन्वर्स करके बाद में आपने लिखा है rate of reaction के लिए। तो इसका मतलब यह है कि रेट ऑफ chemical reaction जो है ना, ये स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट पर डिपेंड करती है, बैलेंस रिएक्शन जो है उसकी स्टोइकियोमेट्री पर डिपेंड करती है। लेकिन किसी एक पर्टिकुलर रिएक्टेंट या प्रोडक्ट के रेस्पेक्ट में जो रेट होगी, ये देखो जरा कि इनमें किसी में भी स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट नहीं है, है ना, यहां पर, यहां पर, कहीं पर भी स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट नहीं है। तो किसी एक पर्टिकुलर रिएक्टेंट या प्रोडक्ट के रेस्पेक्ट में अगर बात करें तो वहां पर जो है वो rate of reaction जो है वो स्टोइकियोमेट्री पर डिपेंड नहीं करेगी। ये चीज ध्यान में रखो। तो मैं इसको जो है वो अलग से कई बार स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन में पूछ लेता है भैया, है ना। यहां पर लिख रहा हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि rate of reaction, rate of reaction reaction depends, depends on the stoichiometric coefficient, on the stoichiometric coefficient, coefficient of a balanced chemical reaction, chemical reaction, ठीक है, but rate with respect to any particular, particular reactant or product will be independent, will be independent of stoichiometric coefficient, coefficient, ठीक है। तो भैया ये हमारे पास कंडीशन है कि rate of reaction जो है वो डिपेंड करती है किस पर, स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट पर। एक एग्जांपल से इसको समझते हैं, देख लें जरा। हाँ जी, देखो कि इसी चीज को जो है वो हम एक एग्जांपल से समझते हैं कि वास्तव में मैंने क्या लिखा है यहाँ पर, तो क्वेश्चन से समझेंगे कि इफ रेट, ठीक है, इफ rate of disappearance, ठीक है, rate of disappearance of N2 in formation, in formation of ammonia from Haber's, from Haber's process is 2 into 10 to the power minus 4 mole liter inverse second inverse, ठीक है। देन कैलकुलेट, कैलकुलेट, पहला आपको बोल दिया कि rate of reaction, ठीक है, दूसरा आपको बोल दिया कि rate of formation of N S three, ठीक है। तीसरा आपको बोल दिया कि भैया रेट ऑफ, ये हो गया rate of formation of N S three. तीसरा आपको बोल दिया rate of disappearance appearance of H two, ठीक है। बस इतना ही क्वेश्चन है, कोई chemical reaction आपको गिवन नहीं है, है ना। तो सबसे पहली बात तो एग्जाम्पल से हम इसको समझ रहे हैं, एग्जाम्पल के लिए ही ये क्वेश्चन कर रहे हैं। इसने रिएक्शन नहीं दी है, तो पहला काम तो हमें एक रिएक्शन लिखनी है और बैलेंस chemical reaction लिखनी है। अब मान लो आपने रिएक्शन लिखी N two gas plus three H two gas is converting into two N S three. आपने हेबर प्रोसेस की एक तो ये रिएक्शन लिखी, ठीक है। भैया हेबर प्रोसेस में मैं रिएक्शन ऐसे भी लिख सकता हूं, half N two gas three by two H two gas is converting into N S three. अब दोनों ही रिएक्शन जो है वो हेबर प्रोसेस की रिएक्शन है, ध्यान से देख लो, और दोनों ही रिएक्शन बैलेंस भी है। अब इन दोनों रिएक्शन में अगर मान लो हम रेट चेक करें, आपको गिवन क्या है, गिवन सबसे पहले तो आप ये देखो कि आपको गिवन ये है, इस क्वेश्चन में आपको ये दिया है क्या rate of disappearance of nitrogen, nitrogen की disappearance की रेट दे रखी है, तो disappearance के लिए हम क्या बोलेंगे कि माइनस का D N two by D T is given which is two into ten to power minus four, ठीक है। इसकी वैल्यू आपको दे रखी है। अब आपको क्या पूछा है भैया, rate of reaction पूछी है, ठीक है। तो यहां पर देखना जरा कि अगर मैं rate of reaction निकालूंगा तो अलग-अलग रिएक्टेंट और जितने भी अपने पास प्रोडक्ट रिएक्टेंट है उनके लिए rate of reaction का क्या रिलेशन होता है। यहां पर मैं लिखूंगा माइनस का D N two by D T और यहां पर आएगा माइनस का one by three D H two by D T और यहां पर आएगा प्लस का one by two D N S three by D T, ठीक है। एक तो ये है, यहां पर जो रिएक्शन है इसके लिए क्या आएगा माइनस का, अब स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को क्या करते हैं, इन्वर्स करते हैं, तो ये आएगा माइनस का two D N two by D T, यहां पर आएगा भैया हमारे पास माइनस का टू बाई थ्री हो जाएगा D H two by D T, और यहां पर आ जाएगा कितना प्लस का D N S three by D T. अब देखना जरा कि भाई यहां पर जो है वो rate of reaction क्या है, तो यही rate of reaction ये पूरा अगर हम देखें स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को शामिल करते हुए ये क्या है, rate of reaction है, ठीक है। तो ऊपर वाले में तो रेट हमारे पास आ जाएगी, यहां पर rate of reaction, तो ये आएगी कितनी, minus D N two by D T के इक्वल है, यानी कि कितना है two into ten to power minus four है। ऊपर वाले अगर मान लो आप ये रिएक्शन लिखते हो तब तो rate of reaction की वैल्यू ये आती है, और अगर यहां पर हम ये रेट की वैल्यू देखते हैं तो rate of reaction, ध्यान से देखना rate of reaction कितना आएगा, तो rate of reaction of minus का two D N two by D T, ये हमारे पास rate of reaction है, क्योंकि ये पूरा स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को शामिल करते हो तो ये पूरी चीज क्या होती है, यही rate of reaction होती है। तो इतने की वैल्यू आपको minus D N two by D T, ये वैल्यू दे रखी है two into ten to power minus four, तो rate of reaction आ गई four into ten to power minus four. देखो जरा कि आपने अगर रिएक्शन को चेंज कर दिया ना, रिएक्शन चेंज कर दी तो rate of reaction क्या हो गई, बदल गई। तो होता यही है कि रिएक्शन को अगर हम बदल देते हैं, चेंज कर देते हैं, स्टोइकियोमेट्री बदल देते हैं, स्टोइकियोमेट्री अगर बदल दी तो रिएक्शन की रेट क्या हो जाती है, बदल जाती है, है ना। अब यही मैंने अभी आपको लिखवाया था। अब देखो, लेकिन जो किसी एक पर्टिकुलर रिएक्टेंट और पर्टिकुलर प्रोडक्ट के रेस्पेक्ट में जो रेट होगी ना, ये चेंज नहीं होगी, ठीक है। तो इस रिएक्शन में अगर आपको ये पूछ रहा है rate of reaction, तो यहां पर वास्तव में मैं ये लिखूंगा कि rate of reaction can not be determined, determined without a balanced, balanced chemical reaction, chemical reaction which is not given in the problem. तो पहले वाले क्वेश्चन का आंसर जो है वो नहीं आ सकता इस क्वेश्चन से, क्योंकि हर बार आप जो है वापस से स्टोइकियोमेट्री बदल के देख लो, रेट क्या हो जाएगी, बदल जाएगी। तो जितनी बार स्टोइकियोमेट्री बदलोगे उतनी बार रेट जो है वो रिएक्शन की क्या हो जाती है, बदल जाती है। इसलिए इस वाले क्वेश्चन का आंसर तो नहीं आएगा। अब रही बात दो क्वेश्चंस की, तो इनके लिए देखो जरा कि हमारे पास यही सेम ही एक्सप्रेशन है और स्टोइकियोमेट्री बदल भी दोगे तो भी इनकी वैल्यू नहीं बदलेगी। देखो जी कि यही दो रिएक्शन हम लेते हैं वापस से, इसको मिटा रहा हूं मैं, ठीक है, कि एक रिएक्शन तो हमारे पास ऊपर जो है ये है, और एक रिएक्शन वापस से मैं लिख देता हूं कि रिएक्शन क्या थी हमारे पास, कुछ यूं थी, half N two gas plus three by two H two gas is converting into N H three gas. अब देखो जरा कि क्या होगा, क्या आपको गिवन क्या है, गिवन ये है rate of disappearance. मैंने कहा कि जब भी disappearance की रेट की बात होगी तो आपको स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को शामिल नहीं करना है, तो बाकी जो चीज बच गई वही rate of disappearance होगी। तो minus D N two by D T, इसकी वैल्यू गिवन है two into ten to power minus four, ये वैल्यू आपको गिवन है। अब आपको पूछा क्या, एक तो rate of formation of N H three पूछी है, तो इस रिएक्शन के लिए आप एन टू और एन एच थ्री का क्या रिलेशन लिखोगे, मैं ऐसा लिखूंगा minus D N two by D T, ये बराबर होगा minus sorry plus one by two D N H three by D T के इक्वल होगा, ठीक है, ये इसके इक्वल होगा। हाइड्रोजन जिन दो चीजों को आपको जो है वो जिसके बारे में डेटा गिवन है वो रख लो, और जिसके बारे में पूछा है वो रख लो, बाकी को हटा दो। ऐसे ही जैसे मान लो यहां पर रिलेशन क्या आएगा, तो यहां रिलेशन आएगा माइनस का two D N two by D T और ये इक्वल आएगा plus D N S three by D T. अब rate of formation की वैल्यू पूछी है तो आप ध्यान से देखो rate of formation जो है वो क्या होगा, this is rate of formation के स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को हटा दो तो बाकी जो सामान बच गया वही क्या है, rate of formation है। तो इस दो को तो इधर ले आओ, अब इसकी वैल्यू दे रखी है पूरे की two into ten to power minus four, तो हमारे पास plus D N S three by D T, इसकी वैल्यू आ गई, कितनी आ गई भैया, four into ten to power minus four आ रही है। यानी कि ऊपर वाली रिएक्शन के लिए जो अमोनिया के लिए फॉर्मेशन की रेट है ना वो आई four into ten to power minus four, ठीक। नीचे वाली रिएक्शन में चेक करते तो इतने की वैल्यू तो आपको दे रखी है, ये वैल्यू ही आपको पूछी है, तो मैं बोलूंगा plus D N S three by D T और ये इक्वल आ गई किसके, ये वैल्यू है कितनी, two into ten to power minus four, तो टोटल हो गया four into ten to power minus four. देखो जरा कि आपने रिएक्शन चेंज करी लेकिन किसी एक पर्टिकुलर स्पीसी के लिए रेट जो है वो चेंज नहीं हुई। यहां पर भी जो rate of disappearance या rate of formation four into ten to power minus four आ रहा है, यहां पर भी जो कितना आ रहा है four into ten to power minus four आ रहा है, दोनों में जो रेट क्या आ रही है सेम ही आ रही है। ठीक ऐसे ही अगर आप यहां पर rate of disappearance of hydrogen, hydrogen के डिसअपियरेंस की रेट निकालोगे तो वो भी दोनों में सेम ही आएगी। जैसे इन दोनों का रिलेशन जो है मैं क्या लिखूंगा, तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर आ गया, सेकंड वाला। अब थर्ड वाला देखते हैं। तो हाइड्रोजन के लिए देखो rate of disappearance अगर आपको निकालना है तो एक काम करो, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का रिलेशन लिख लो। क्या रिलेशन आएगा यहां से, माइनस का D N two by D T is equal to minus का one by three D H two by D T. अब rate of disappearance minus D H two by D T है, तो यहां से माइनस का D H two by D T, हम्म, और ये वैल्यू जो है वो निकल के आ गई कितनी, ये तीन इधर जाएगा तो टोटल जो है वो इसकी वैल्यू रखूंगा तो ये आ जाएगा six into ten to power minus four. ठीक, तो देखो जरा यहां से भी इतनी ही आनी चाहिए और इतनी ही आएगी। देखो कैसे, यहां पर लिखूंगा माइनस का two D N two by D T और यहां पर आएगा माइनस का two by three D H two by D T. ठीक है, तो यहां पर आपको पूछा क्या है, आपको पूछा माइनस का D H two by D T, इसकी वैल्यू पूछी है, दो तो कैंसिल हो जाएगा, तो ये इक्वल आ रहा है कितना, इसका तीन गुना, तो यानी कि वही छह गुना दस की घात माइनस चार। ये लो, दोनों में क्या आ रही है, सेम ही आ रही है। तो भैया ध्यान रखना, ये क्वेश्चन मैंने इसीलिए करवाया है क्या हो सकता है जो क्वेश्चन को समझने में थोड़ी सी दिक्कत हो आपके, दोबारा देखो एक बार। ये क्वेश्चन मैंने आपको इसीलिए करवाया है क्योंकि आपको बस वो जो लास्ट में लाइन लिखवाई थी ना उसका मतलब समझ में आए कि होता यह है कि अगर रिएक्शन आपने बदल दी, रिएक्शन की स्टोइकियोमेट्री अगर आपने बदल दी, तो होगा ये कि भाई rate of reaction जो है ना वो चेंज हो जाएगी, लेकिन किसी एक पर्टिकुलर रिएक्टेंट और किसी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के रेस्पेक्ट में जो रिएक्शन की रेट होगी ना वो चेंज नहीं होगी, वो तो सेम ही रहेगी।
तो अगर आपको किसी भी रिएक्टेंट या प्रोडक्ट के लिए रेट ऑफ disappearance या फिर rate of formation या रेट ऑफ अपीयरेंस, ये चीजें अगर कैलकुलेट करनी है तब तो आपको बैलेंस रिएक्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी, तब तो आपको जो है वो स्टोइकियोमेट्री की जरूरत नहीं पड़ेगी, दोनों में सेम ही आएगी। स्टोइकियोमेट्री चेंज कर दोगे तो भी सेम ही वैल्यू आएगी। लेकिन भाई rate of reaction कहीं पूछे तो आपको बैलेंस chemical reaction की जरूरत पड़ेगी। विदाउट बैलेंस chemical reaction हम रेट जो है वो नहीं बता सकते, ठीक है। तो ये है। अब इसी को हम आगे बढ़ाते हैं थोड़ा सा और इसी पर हम क्वेश्चन करते हैं। देखो जरा कि क्वेश्चन जो है वो कैसा आएगा, अलग-अलग इस पर क्वेश्चन करेंगे। इसको तो मैं मिटा रहा हूं क्योंकि हम बात कर रहे हैं ना रेट की, कि रेट क्या होती है, कैसे हम कैलकुलेट करते हैं। हाँ जी, देखो जैसे एक क्वेश्चन मैं यहां पर ले रहा हूं, आपको ये बोला है, ठीक है, कि if rate of disappearance, ठीक है, of SO2 in the given reaction, in the given reaction is, ठीक है, एक कोई रिएक्शन आपको गिवन है और इसके लिए disappearance की रेट दे रखी है। जैसे मान लो रेट दिया है 4.2 into ten to the power minus two mole litre inverse second inverse, ठीक है, और रिएक्शन ये है two S O two plus O two is converting into two S O three, ठीक है। अब आपको पूछा क्या है, देन कैलकुलेट, देन कैलकुलेट, ठीक है, जैसे पहला दे दिया कि the rate of reaction, आपको रिएक्शन की रेट कैलकुलेट करनी है। दूसरा जो है वो अपने पास है rate of disappearance of O two. तीसरा जो है वो आपको बोल दिया कि rate of formation of S O three, है ना। ये तीन चीजें पूछ ली। तो यहां पर जो है वो हम स्टार्ट करते हैं। आपको देखो ऐसा क्वेश्चन जब भी आए तो स्टार्ट कहां से करना है, सबसे पहले बैलेंस रिएक्शन होनी चाहिए और इस रिएक्शन के लिए अलग-अलग रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के लिए आप रेट का एक्सप्रेशन लिखो, तो जो रिलेशन है वो लिखो। तो रिलेशन क्या आएगा, माइनस का one by two D S O two by D T is equal to plus D O two by D T is equal to plus one by two D S O three by D T. अब ये <coughs> रिलेशन आ गया। अब आपको जो चीज गिवन है उसको आइडेंटिफाई करो। तो गिवन क्या है भैया, आपको ये बोल रखा है rate of disappearance of SO2, और SO2 के लिए जो rate of disappearance है वो कितना होगा, ये माइनस का D S O two by D T ये होगा। और इसकी वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू है 4.2 point two into ten to power minus two, और ये है मोल लीटर इनवर्स और सेकंड इनवर्स, ये हमारे पास इसकी वैल्यू है, ठीक है। अब देखना जरा कि ये जो वैल्यू है ना, इसी के अकॉर्डिंग हमें सारे आंसर्स निकालने हैं। सबसे पहला है भैया rate of reaction. तो मैंने कहा कि जो rate of reaction है ना, ये अगर आपको निकालना है किसी के भी रेस्पेक्ट में निकाल लो, चाहे ये निकाल लो, ये वैल्यू, चाहे ये वैल्यू, ये सारी वैल्यूज क्या है, बराबर है। तो rate of reaction में तो आप क्या करोगे, जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है उसको भी शामिल करोगे। तो हमारे पास rate of reaction तो आएगी कितनी, माइनस का one by two D S O two by D T. अब ध्यान से देखो, ये माइनस का वन बाई टू है ना, D S O two by D T, ये वैल्यू तो आपको दे रखी है, है ना, और ये वैल्यू है कितनी, ये वैल्यू है four point two into ten to power minus two और डिवाइड बाई टू, यानी rate of reaction इससे क्या आ रही है, आधी आ रही है। तो ये हमारे पास आ जाएगा two point one into ten to power minus two mole per litre second inverse. ये लो जी, ये हमारे पास क्या है, rate of reaction है। क्लियर है बात? <coughs> अब देखना, चलो ठीक है, ये तो आ गई rate of reaction. कई बार स्टेटमेंट में क्वेश्चन भी दे देता है कि जैसे इसमें जो वो, कई बार जो है वो जैसे वो सही गलत वाले स्टेटमेंट आते हैं ना कि which of the following statement is correct या इनकरेक्ट। तो जैसे स्टेटमेंट बना के दे दिया कि rate of disappearance of SO2 is half of rate of reaction, या rate of reaction is half of rate of disappearance of SO2, या rate of disappearance of SO2 is equal to rate of formation of SO3, या rate of disappearance of O2। भैया ये यहां पर नेगेटिव आएगा, माइनस आएगा, क्यों? क्योंकि जो है वो ये रिएक्टेंट है ना। तो rate of disappearance of O2 is half of rate of disappearance of SO2। इस तरीके से जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन भी बना के दे देगा। जहां कहीं पर ऐसे स्टेटमेंट आए तो ये स्टेटमेंट सारे के सारे इसी एक्सप्रेशन से सॉल्व होंगे। जो रेट का एक्सप्रेशन होता है अपने पास अलग-अलग रिएक्टेंट और अलग-अलग प्रोडक्ट के लिए जो रिलेशन होता है, इसी रिलेशन से सारी चीजें सॉल्व होगी। अब देखो क्या आपको दूसरा क्या बताना, rate of disappearance of O2। तो मैं आपको ये बोल रहा हूं कि भैया जी जिसके बारे में इंफॉर्मेशन गिवन है वो रख लो, और जिसके बारे में इंफॉर्मेशन पूछी है वो रख लो, बाकी को हटा दो। जैसे SO2 के बारे में गिवन है, O2 के बारे में पूछा तो इन दोनों को रख लो, उसको हटा दो। तो यहां पर क्या रिलेशन आएगा, माइनस का D S O two by D T is equal to minus का D O two by D T. अब आपको पूछा क्या है, आपको पूछा है rate of disappearance of O two, है ना। कहने का मतलब आपको ये वैल्यू ही पूछी है, ये पूरी वैल्यू। तो rate of disappearance of O two जो है ना, ये हमारे पास इसकी वैल्यू तो आपको गिवन है, तो हमारे पास ये वैल्यू आ जाएगी minus D O two by D T. ये वैल्यू आ जाएगी कितनी, four point two into ten to power minus two divide by two, तो ये आएगा कितना, two point one into ten to power minus two mole litre inverse और ये सेकंड इनवर्स। ये हमारे पास क्या आ जाएगी, rate of disappearance of O two, है ना। आप बोल सकते हो देखो जरा कि rate of disappearance of S O two कितना है, इतना, और ओ टू के लिए rate of disappearance इसका क्या है, हाफ है। आप यहां से भी देख सकते हो कि ये तो है ओ टू का rate of disappearance and this is rate of disappearance of S O two, है ना, और ये जो है वो इसका क्या आ रहा है, आधा गुना आ रहा है, यानी कि इससे आधा है ये, ठीक है। <coughs> तीसरा आपको क्या पूछा है, rate of formation of S O three, ठीक है। तो यहां पर देखना जरा कि rate of formation, तो एक काम करते हैं SO2 को रख लेते हैं, SO3 को रख लेते हैं, बाकी को हटा देते हैं। तो रिलेशन क्या आता है, माइनस का one by two D S O two divide by D T is equal to plus का one by two D S O three divide by क्या आएगा, डी टी आएगा। यही होगा रिलेशन। भैया हाफ से हाफ क्या हो गया, कैंसिल। तो देखो जरा कि आपको पूछा क्या है, प्लस का D S O three by D T, यही तो है rate of formation of S O three, और ये किसके बराबर आ रहा है, ये आ रहा है माइनस का D S O two by D T, यानी कि ये rate of disappearance of S O two के इक्वल आ रहा है, जो कि है कितना, ये है four point two into ten to power minus two mole litre inverse second inverse, ठीक है। तो ये है हमारे पास कंडीशन। तो कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए ध्यान रखना, यहां से जो दो तरीके के क्वेश्चन बनते हैं, एक तो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन बनते हैं, एक न्यूमेरिकल वाले क्वेश्चन बनते हैं। तो भैया न्यूमेरिकल वाले क्वेश्चन तो जो है वो आपको इस तरीके से सॉल्व करने हैं, और रही बात स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस की कि भाई rate of formation of SO2 is equal to या rate of formation of SO3 is equal to rate of formation of SO2, ठीक है, rate of disappearance of O2 is equal to rate of formation, इस तरीके के स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आ जाएंगे। तो वो सारे क्वेश्चन जो है वो आपको डायरेक्टली जो है वो हवा में सॉल्व नहीं करने, ये इक्वेशन लिखनी है, ये एक्सप्रेशन लिखना है। अलग-अलग रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के लिए जो भी रेट का एक्सप्रेशन होता है ना, वो पहले एक्सप्रेशन लिखोगे, इसके बाद में ही आप क्या करोगे, सॉल्व करोगे, ठीक है। अब देखना कि कई बार जो है ना इसी तरह के क्वेश्चंस में आपको जो है वो ऐसा भी डेटा दे देता है। जैसे एक क्वेश्चन यहां पर हम करते हैं, देखो कि जैसे मान लो कई बार जो रेट है ना ये आपको मोल पर लीटर में नहीं देता है, और मोल पर लीटर में ना देकर किसी और यूनिट में दे देगा, जैसे ग्राम पर लीटर सेकंड इनवर्स वगैरह में ऐसे दे देगा। लेकिन भाई ध्यान रखना, हम तो जब भी रेट का कोई भी कैलकुलेशन करेंगे रेट से रिलेटेड, क्योंकि रेट होती है change in concentration divide by change in time, है ना, ये हमारे पास रेट होती है। तो ध्यान ये रखोगे कि रेट में हमेशा कंसंट्रेशन ही काम में लेनी है, भले ही आपको कोई और यूनिट दे रखी होगी। जैसे मान लो ये वाली ही रिएक्शन है हमारे पास, है ना, कि if rate of formation of SO3 in the given reaction, in the given reaction, ठीक है, is 1.6 gram litre inverse second inverse, ठीक है, देन कैलकुलेट, है ना, कैलकुलेट, आपको बोल दिया कि जैसे पहला कि rate of disappearance, disappearance of SO2, ठीक है, इन, ये आपको बोल दिया कि mole litre inverse second inverse. दूसरा मान लो ऐसा ही है कि rate of disappearance of SO2 in gram litre inverse second inverse, और रिएक्शन आपको ये दे रखी है two S O two plus O two is converting into two S O three, ठीक है, ये हमारे पास रिएक्शन है। अब देखना कि भैया कंडीशन ऐसी है कि आपको जो रेट है ना, पहले तो इसके लिए हम वही, अ, एक्सप्रेशन लिखेंगे जो भी रिलेशन आता है रेट का, माइनस का one by two D S O two by D T, ठीक है, ये इक्वल होगा माइनस का D O two by D T, और ये इक्वल होगा प्लस का one by two D S O three by D T, ये कंडीशन आएगी, ठीक है। अब आपको क्या दे रखा है, आपको जो rate of formation दे रखी है, लेकिन ये 1.6 ग्राम पर लीटर पर सेकंड इनवर्स में है, ठीक है। आपको मैंने कहा है कि हमेशा आपको रेट लेनी है किसमें, मोल पर लीटर में। तो अगर मोल पर लीटर में बदलूँगा तो plus D S O three by D T, इसकी जो वैल्यू हम लेंगे ना, ये 1.6 तो ग्राम में है, अब मोल में बदलूँगा तो given mass upon molar mass, इसको डिवाइड करना पड़ेगा आपको किससे, 80 से। तो अब ये आया है किसमें, मोल पर लीटर सेकंड इनवर्स में। और कैलकुलेशन हम हमेशा रेट के लिए जो भी कैलकुलेशन करेंगे वो हमेशा मोल पर लीटर में ही करेंगे, ठीक। तो यहाँ से देखना जरा, इसको मैं यूँ बोल सकता हूँ, ये आ गया two into ten power minus two mole litre inverse second inverse. और कैलकुलेशन जो है वो हम इस two into ten power minus two के अकॉर्डिंग करेंगे, ना कि 1.6 के अकॉर्डिंग करना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको क्या पूछ रहा है, जैसे पहला rate of disappearance of SO2 है ना, तो क्या रिलेशन आता है, माइनस का D S O two by D T, तो यहाँ पर तो इसका रेट disappearance का और rate of appearance of S O three दोनों क्या आ रहे हैं, इक्वल ही आ रहे हैं, तो दोनों इक्वल आ रहे हैं, तो मैं बोलूंगा माइनस का D S O two by D T, ये इक्वल आएगा किसके, दो into ten to power minus two, mole litre inverse second inverse में तो ये आया है, ठीक है, तो ये तो इसके इक्वल ही होगा। दूसरा जो पूछा है ये है भैया rate in rate of disappearance of SO two in gram per litre second inverse, gram में पूछा है, तो भैया ये मोल में आया है, तो इसको ग्राम में बदलने के लिए जो है मैं क्या करूंगा, इसको जो है ना, जो है वो माइनस का D S O two by D T, ये वैल्यू दे रखी है two into ten to power minus two, ये तो मोल में है, mole litre inverse second inverse, तो ग्राम में बदलने के लिए काम करो, इसको मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दो, तो इसका मोलर मास SO2 का कितना होता है, 64 होता है, तो 64 से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये कितना आ जाएगा, 64 इंटू टू वन ट्वेंटी एट, तो ये आ जाएगा 1.28 gram litre inverse second inverse, ये आंसर होगा 1.28, ठीक है। तो भैया होता यह है कि जब भी रेट का कोई भी क्वेश्चन आए, कैसा भी क्वेश्चन आए, आप हमेशा ध्यान में रखोगे रेट जो होनी चाहिए ना वो किसमें होनी चाहिए, वो हमेशा मोल पर लीटर में ही होनी चाहिए। अगर नहीं है तो पहले उसको बदलो, कुछ भी करके जो है वो रेट को मोल पर लीटर में आपको लेके आना ही पड़ेगा। फिर देखना <clears throat> थोड़ा सा इस पे एक क्वेश्चन और करते हैं कि हमारे पास कोई रिएक्शन है, ठीक है, और ये क्वेश्चन जो है वो बहुत बार जो है वो पूछा जाता है, अक्सर जो है वो आपके टेस्ट पेपर्स में भी आ सकता है, अच्छा क्वेश्चन है, और आपके मॉड्यूल में भी जो है वो आपको ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं मिल ही जाएगा। देखो <clears throat> देखना कि क्वेश्चन जो है वो अपने पास ये है, एक रिएक्शन आपको दी है कि X A is converting into Y B, ठीक है, ये कोई रिएक्शन है। अब इस रिएक्शन के लिए आपको एक रिलेशन दे रखा है कि जैसे लॉग, ठीक है, ये रिलेशन दे रखा है log minus D A by D T, ठीक है, और ये 10 बेस पर है भैया, है ना, ये इक्वल है <clears throat> log D B by D T, ये भी 10 बेस पर है, और प्लस दे दिया यहाँ पर 0 पॉइंट, जैसे 6 दे दिया, 0.6, ठीक है। अब आपको ये पूछा है कि calculate, calculate <clears throat> the value of X upon Y, तो आपको एक्स बाई वाई की वैल्यू पूछी है। तो देखो इसको सॉल्व करते हैं हम। आप सबसे पहले क्या करोगे भैया, इसके लिए जो है वो रिलेशन लिखो। क्या रिलेशन आएगा, माइनस का वन बाई एक्स, यहाँ पर क्या बोलूंगा D A by D T is equal to, इधर क्या आएगा प्लस का वन बाई वाई, और ये आ जाएगा क्या D B by D T, ठीक है। अब इसको एक्स को इधर ले जाओ तो ये आया माइनस का d A by d t is equal to x by y, और ये आ जाएगा d B by d t, है ना, प्लस में है तो d B by d t, ठीक है। अब भाई दोनों तरफ एक काम कर रहा हूं, मैं लॉग ले रहा हूं, तो अगर इस तरफ लॉग लूंगा तो ये तो आ गया हमारे पास log minus d A by d t, और दूसरी तरफ देखो जरा लॉग लेंगे तो हमारे पास आएगा log x by y plus है into d B by d t. अब ये हो गया लॉग ए इंटू बी, तो लॉग ए इंटू बी को कैसे लिखे, log a plus log b, तो ये तो हमारे पास हो गया लॉग माइनस का d A by d t is equal to ये आ जाएगा log x by y plus, ठीक है, और यहां आ जाएगा log d B by d t, ठीक है। अब देख लो जरा कि इनको कंपेयर कर लेते हैं। इनको अगर कंपेयर करेंगे, इसको और इसको आप कंपेयर करो, तो कंपेयर करोगे तो हमारे पास जो है वो log d B by d t plus point zero six या पॉइंट सिक्स है, तो इसका मतलब ये है कि इसकी वैल्यू कितनी है, ये जो लॉग एक्स बाई वाई है ना, इसकी वैल्यू हमारे पास आ गई पॉइंट सिक्स और ये लॉग टेन बेस पर है, तो इसको जो वो हटाओगे तो यहाँ से जो है वो हमारे पास x by y is equal to आ गया टेन की पावर कितनी, जीरो पॉइंट सिक्स, और भाई मेरे टेन की पावर जीरो पॉइंट सिक्स की वैल्यू होती है कितनी, फोर, तो ये x by y is equal to कितना आया, फोर बाई वन। भैया लॉग एंटी लॉग को सॉल्व करना मैं आपको अच्छे से आयनिक इक्विलिब्रियम वाले चैप्टर में सिखा चुका हूं, है ना। टेन की पावर पॉइंट सिक्स की वैल्यू फोर, टेन की power point three zero one zero की वैल्यू कितनी होती है, टू होती है, टेन की पावर जीरो पॉइंट फोर सेवन की वैल्यू कितनी होती है, थ्री होती है, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं अपने पास। तो रेट से रिलेटेड इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो आपको मिलेंगे, और भी हम इस पर क्वेश्चन करेंगे, अलग-अलग क्वेश्चंस करेंगे। जैसे अगली क्लास में हम एक प्रेशर से रिलेटेड क्वेश्चन भी करेंगे, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे कि रेट कितने तरीके की होती है, कौन-कौन से फैक्टर्स जो वो रेट को चेंज कर सकते हैं। तो ये थी आज की क्लास। उम्मीद करते हैं आपको क्लास जो है वो जो है वो एक तरीके से समझ में आई होगी, अच्छे से समझ में आई होगी। और भी कोई भी जो है वो आपका डाउट रह जाए तो भैया एनसीईआरटी मस्ट है, पढ़ो। आप मेरे को जो है पर्सनली डाउट जो है भेज भी सकते हो, व्हाट्सएप पर भेज सकते हो, ठीक है। व्हाट्सएप चैनल जो है वो भी उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। और बाकी जो है वो यहाँ से मिलते हैं हम अगली क्लास में, तब तक के लिए अपना खूब ध्यान रखें। Thank you.